Madhya Pradesh के स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंतर्गत ही आपका माध्यमिक शिक्षा मंडल आता है और माध्यमिक शिक्षा मंडल ने स्कूल के सभी प्राचार्यों को एक आदेश जारी कर दिया गया है और उस आदेश में उन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया है कि हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी और साथ में हायर सेकेंडरी व्यावसायिक परीक्षा कार्यक्रम की पूरक परीक्षाओं के आवेदन चार अगस्त से होना है। साथ में उन्होंने विषयवार शुल्क का भी उसमें विवरण किया है और उसमें यह भी बताया है कि आपकी एग्जाम कब होगी। re-totaling walo के लिए भी सारे निर्देश उन्होंने बिंदुवार इसमें समझाए हैं। वीडियो आपका थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेकिन इसमें हम पूरी चर्चा करेंगे कि इसमें कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं और क्या आपके चार्जेस रहेंगे, एमपी ऑनलाइन पर आपको क्या शुल्क देना है, बिल्कुल विस्तार से हम इसमें समझेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेकिन आप इसको एंड तक जरूर देखिएगा। आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर आपको इस एक ही वीडियो में मिल जाएगा, आप इसको स्किप बिल्कुल ना करें। साथ में कल मैंने एक वीडियो अपलोड किया था कि आप डी एस एल आर चलाना कैसे सीख सकते हैं, उसकी लिंक भी आपको आई बटन में मिल जाएगी। यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो उसको एक बार जाकर जरूर देखें। यदि आपके कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे at the rate Deepak Jaiswal nine seven zero Instagram पर मैसेज कर सकते हैं। आप देख रहे हैं टुडे Pathshala चैनल, मैं हूं आपके साथ दीपक जायसवाल और रोज़ मैं आपके लिए ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाता रहता हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
माध्यमिक शिक्षा मंडल का सभी प्राचार्यों को भेजा गया ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जो कि उनतीस जुलाई 2020 को जारी किया गया था। अब इसको मैं आपको बड़ी ही अच्छे शब्दों में और सरल भाषा में समझाने की कोशिश करूँगा कि इसमें क्या कहा गया है सभी प्राचार्यों को। तो दोस्तों, बात यदि मैं बता दूँ आपको कि जो कक्षा बारहवीं के हैं उनके एक सब्जेक्ट को पूरक में रखा गया है, यानी कि दो में सप्लीमेंट्री नहीं है, दो विषय में अनुत्तीर्ण है तो उसको फेल माना गया है, और एक विषय में यदि उसको पूरक है तो ही वो पूरक का पात्र है, हायर सेकेंडरी की बात करें। और हाई स्कूल की यदि हम बात करें तो दो सब्जेक्ट के लिए वो एग्ज़ाम दे सकता है, ऐसा इस वर्ष इन्होंने माना है। ठीक है, एग्ज़ाम आपके कब इसमें मतलब एग्ज़ाम फॉर्म कब डालने प्रारंभ होंगे ये हम पहले इसमें समझ लेते हैं। तो यहाँ पर पहले विषय समझिए कि हायर सेकेंडरी और हाई स्कूल परीक्षा इसके बारे में इसमें कहा गया है, और हायर सेकेंडरी व्यावसायिक यानी कि वोकेशनल पाठ्यक्रम द्वितीय अवसर परीक्षा इसमें आयोजन के संबंध में इसमें बात करी गई है। दोनों चीज़ें अलग अलग है, हायर सेकेंडरी व्यावसायिक परीक्षा और आप जो स्वाध्याय और नियमित छात्र हैं हायर सेकेंडरी और हाई स्कूल के, उनके लिए अलग बात की गई है। ठीक है, यहाँ पर उन्होंने कहा कि चार अगस्त 2020 से हायर सेकेंडरी के और हाई स्कूल के परीक्षा फॉर्म डलेंगे, और कब तक डलेंगे, जब तक कि आपकी एग्ज़ाम नहीं हो जाती उसके एक दिन पहले तक। लेकिन इसमें भी उन्होंने एक शर्त क्या रखी है ये देखिए कि हायर सेकेंडरी परीक्षा प्रारंभ होने के एक दिन पूर्व तक। इसमें ऐसा क्यों कहा है इन्होंने, क्योंकि हायर सेकेंडरी का एक ही पेपर है, मतलब कोई सा भी मतलब बारहवीं क्लास का कोई भी बच्चा हो उसका एक पेपर रहेगा, तो उसका जो भी पेपर रहेगा वो एक ही दिन होना है, तो उस दिन के एक दिन पहले की मध्य रात्रि तक आप आवेदन कर सकते हैं। ये समझना बहुत ज़रूरी है। और बाकी हाई स्कूल के बहुत सारे पेपर हैं, अलग अलग सब्जेक्ट में उनको पूरक होगी, तो उनकी एग्ज़ाम अलग अलग दिन आयोजित की गई है, जबकि बारहवीं की एग्ज़ाम एक ही दिन आयोजित की गई है। तो जो दसवीं की परीक्षा है उसके लिए आप आवेदन उनके पेपर के एक दिन पहले तक कर सकते हैं, ऐसा इसमें कहा है। और ऐसा इन्होंने व्यावसायिक पाठ्यक्रम के लिए भी कहा है। ये आप सब समझ गए होंगे।
अब यहाँ पर आप बेस्ट फाइव को थोड़ा समझिए कि बेस्ट फाइव का जो रिजल्ट आया था उसमें इस पद्धति में यदि एक छात्र अनुत्तीर्ण है तो उसको पास माना गया है, लेकिन फिर भी कोई छात्र उसके रिजल्ट से संतुष्ट नहीं है और उसको जो नंबर दिए गए हैं अनुत्तीर्ण के अनुसार उसको पास किया गया है बेस्ट फाइव में, और यदि उसका परीक्षा वो फिर से देना चाहे तो वो दे सकता है, वह इसमें सम्मिलित हो सकेगा। ऐसे छात्र क्या चार अगस्त से बारह अगस्त तक परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु आवेदन भर सकेंगे। और जिन्होंने re-totaling का फॉर्म भरा है वो तेरह नौ तक वेट करें और तेरह नौ तक आवेदन कर पाएंगे। जिनका नहीं आया re-totaling का वो वेट करें, और जो नो चेंजेस लिखा आया है और जो इनको सप्लीमेंट्री थी उनको लगता है कि उनके एक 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 या दो दो नंबर बढ़ जाएंगे और वो पास हो जाएंगे, और ऐसा नहीं हुआ है तो आप यहाँ सप्लीमेंट्री में बैठ सकते हैं, उनका रिजल्ट आ जाएगा तेरह नौ के पहले पहले तक, और तेरह नौ तक वो आवेदन कर कर सकेंगे। ठीक है, इतना क्लियर है। दूसरी चीज़ कि यहाँ पर आप कियोस्क के माध्यम से यानी एम पी ऑनलाइन पर आपको जाना है, वहाँ से आपको हर विषय का चार्ज मैं आपको अभी इसमें बताऊँगा, उस चार्ज के साथ में आपको पच्चीस रुपये पोर्टल चार्ज देना है। साथ में जो बच्चे कियोस्क के माध्यम से आवेदन करना नहीं चाहते वो अपने संस्था प्रमुख यानी अपने प्राचार्य से अपना नाम, अनुक्रमांक, पूरक के विषय की जानकारी के साथ अपना शुल्क जमा करवा देवें। ठीक है, अगली इसमें बात क्या कही गई है कि हायर सेकेंडरी परीक्षा में केवल एक विषय तथा हाई स्कूल परीक्षा में दो विषय, ये मैंने आपको बता दिया है कि बारहवीं वालों को एक विषय में पूरक माना गया है और हाई स्कूल में दो विषय को पूरक माना गया है। हायर सेकेंडरी के समस्त विषयों की पूरक परीक्षा सोमवार यानी कि बारहवीं क्लास के जितने भी छात्र हैं उनके अलग अलग सब्जेक्ट में भी यदि उनको पूरक है तो उनकी एक ही दिन परीक्षा आयोजित हो जाएगी, जो कि सोमवार दिनांक चौदह सितंबर को होगी। और हाई स्कूल यानी दसवीं के जो बच्चे हैं उनकी पंद्रह सितंबर से बाईस सितंबर तक होगी, प्रातः नौ बजे से बारह बजे के मध्य। इतना आपको समझ में आ गया होगा। और परीक्षा केंद्र आपके admit card पर लिखे हुए आ जाएंगे। अब बात करते हैं हाई सेकेंडरी व्यावसायिक पाठ्यक्रम की। अभी वीडियो छोड़कर मत जाइएगा, बहुत ही जानकारी आपके लिए इसमें इंपॉर्टेंट है समझने के लिए, ताकि आपको बार बार पचासों वीडियो ना देखना पड़े, एक ही में आपको समझ में आ जाए। हायर सेकेंडरी व्यावसायिक पाठ्यक्रम की परीक्षा में सभी विषय के फॉर्म डाले जा सकते हैं, यानी कि भले पूरी तरह से वो अनुत्तीर्ण हो या फिर एक भी पेपर नहीं दिए हों तो वो सभी विषयों के उसमें फॉर्म भर पाएंगे व्यावसायिक वाले, ये उनके लिए द्वितीय अवसर है। ठीक है, तो वो पंद्रह सितंबर से इक्कीस सितंबर तक नौ से बारह बजे के मध्य अपने परीक्षा केंद्रों पर एग्जाम देंगे। इतना क्लियर है। इसके बाद में यहाँ पर देखिए, higher secondary high school certificate परीक्षा के ऐसे विषय में जिनमें प्रायोगिक परीक्षा प्रावधान है, सैद्धांतिक अथवा प्रायोगिक भाग जिसमें छात्र अनुत्तीर्ण रहे हैं उस भाग में ही परीक्षा में सम्मिलित होना होगा, यानी कि आपको फिर से प्रायोगिक में जो है उसमें सम्मिलित होना होगा। यदि कोई छात्र केवल प्रायोगिक परीक्षा में अनुत्तीर्ण है तो उसे सैद्धांतिक परीक्षा में सम्मिलित होने की आवश्यकता नहीं है, यानी कि आप प्रैक्टिकल में फेल है तो प्रैक्टिकल देना है, और यदि आप सैद्धांतिक परीक्षा में फेल है तो आपको सैद्धांतिक यानी कि थ्योरेटिकल पोर्शन में यदि आप फेल है तो उसके एग्जाम देना है। आपको ज़रूरी नहीं तो आप पहले अपने अंकों का उसमें देख लें मार्कशीट में कि आपको सैद्धांतिक में पासिंग मार्क है तो आपको इस लिखित परीक्षा में बैठने की ज़रूरत नहीं है, तो फिर इसका मतलब आप फेल होंगे प्रैक्टिकल में, तो फिर आपको प्रैक्टिकल देने की आवश्यकता है।
इसी प्रकार से यदि कोई छात्र केवल सैद्धांतिक परीक्षा में उत्तीर्ण है तो उसे प्रायोगिक परीक्षा में सम्मिलित होने की आवश्यकता नहीं है। ये सिंपल सी बात है, आप सभी को समझ में आ गई होगी। अगला पांचवा पॉइंट इसमें क्या कहा गया है कि पूरक उत्तीर्ण छात्रों एवं माइग्रेशन का प्रेषण समन्वयक संस्था के माध्यम से छात्रों की संबंधित शाला में किया जाएगा। पूरक पात्र छात्रों की अंक सूचियाँ पूरक परीक्षा के परिणाम आने के पश्चात ही जारी की जाएगी। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ये तो सब सिंपल सी बात है, कब मार्कशीट आती है। अब ये शुल्क जान लेना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो जो हायर सेकेंडरी में है और हाई स्कूल में है, जिनके पूरक के दो पेपर और एक पेपर होना है, तो एक पेपर के लिए तीन सौ पचास रुपये चार्ज है, साथ में पोर्टल चार्ज देना पड़ेगा। यानी कि दो पेपर है तो सात सौ, यानी कि सात सौ रुपये हो जाएंगे और पच्चीस रुपये, सात सौ पच्चीस रुपये, और एक विषय है तो तीन सौ पचास प्लस पच्चीस रुपये। तो ये आपका चार्ज हो गया हायर सेकेंडरी और हाई स्कूल के लिए। और व्यावसायिक पाठ्यक्रम के लिए, हायर सेकेंडरी व्यावसायिक पाठ्यक्रम के लिए यहाँ पर दिया हुआ है, दो विषय के लिए तीन सौ पचास प्लस पोर्टल चार्ज, चार विषय तक के लिए पाँच सौ प्लस पोर्टल चार्ज, और चार से अधिक विषय तक के लिए छः सौ प्लस पोर्टल चार्ज। तो यहाँ पर पूरक परीक्षा में सम्मिलित होने वाले सभी परीक्षार्थियों के प्रवेश पत्र दिनांक और आपके admit card पाँच नौ को जो है आपके ऑनलाइन माध्यम से प्रस्तुत कर दिए जाएंगे। ऑनलाइन admit card कैसे जारी करते हैं इसका वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाला है, लेकिन जैसे admit card आएगा मैं वो भी आपको अवेलेबल करवा दूंगा। तो आप चैनल पर जुड़े रहिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए, सभी जानकारी प्राप्त करने के लिए, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर वोकेशनल कोर्सेज़ के लिए टाइम टेबल है ये, है ना। द्वितीय अवसर यानी जो फिर से एग्जाम देंगे और सभी पेपर की एग्जाम दे सकते हैं। बारहवीं और दसवीं वाले नियमित और स्वाध्यायी वालों के लिए नीचे टाइम टेबल है, ये व्यावसायिक वालों के लिए है, है ना। तो यहाँ पर मंगलवार के दिन आपका विशिष्ट अंग्रेजी हिंदी होगा, बुधवार के दिन हिंदी अंग्रेजी द्वितीय भाषा। तो ये थोड़ा सा आप इसका स्क्रीनशॉट लेके देख लीजिएगा कब कौन सा पेपर होना है। मैं इसके नीचे वाले पेज पर आ जाता हूँ जहाँ पर हायर सेकेंडरी और हाई स्कूल की बात की गई है कि आपका जो परीक्षा समय रहेगा वो नौ बजे से बारह बजे तक रहेगा। हायर सेकेंडरी पूरक परीक्षा एक दिन में ही सारे पेपर हो जाने हैं आपके, यानी एक पेपर बारहवीं का जो पेपर होना है वो मंडे के दिन ही होना है, और जो भी सब्जेक्ट में आपको पूरक परीक्षा है, सप्लीमेंट्री है, उनके सभी के एग्जाम नौ से बारह के बीच में इसी एक ही दिन हो जाएंगे। इसीलिए इसमें कहा गया था आदेश में कि आप चौदह नौ के एक दिन पहले तक इसमें फॉर्म भर सकते हैं सप्लीमेंट्री में। और हाई स्कूल के लिए ऐसा कहा गया है कि जो पेपर है उसके एक दिन पहले तक आप, यानी कि सत्रह तारीख का पेपर है तो आप सत्रह तारीख के एक दिन पहले तक एग्जाम फॉर्म भर सकते हैं। और यहाँ पर ये जो टाइम टेबल है ये दसवीं की परीक्षा के लिए जो कि नौ से बारह बजे तक आयोजित होगी। और यहाँ पर पंद्रह नौ यानी मंगलवार के दिन आपका द्वितीय एवं तृतीय भाषा, सेकंड थर्ड लैंग्वेज संस्कृत, सोलह नौ के दिन आपका गणित, और सत्रह नौ के दिन उर्दू, मराठी, गुजराती यदि इनमें से कोई लैंग्वेज है आपकी तो वो, फ्राइडे यानी अट्ठारह नौ के दिन आपकी सामाजिक विज्ञान, और उन्नीस नौ के दिन आपकी द्वितीय एवं तृतीय भाषा, सेकंड थर्ड लैंग्वेज यानी इंग्लिश। और यहाँ पर इक्कीस नौ यानी कि मंडे के दिन आपका विज्ञान, और यहाँ पर नेशनल स्किल्स क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क के समस्त विषय, तो ये आपका पूरा टाइम टेबल था। तो मैंने आपको इसमें सप्लीमेंट्री फॉर्म कब डालेंगे, admit card कब आएगा, किस तरह से फॉर्म डालना है, बेस्ट फाइव वालों के बारे में बता दिया, एडी आपके सप्लीमेंट्री वाले किन किन को मिली है उनको बता दिया, वोकेशनल कोर्सेज समझा दिया। मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपकी सारी क्वेरी सॉल्व कर दी है। फिर भी कोई आपके कमेंट्स हो तो पहले पूरा वीडियो देखिए, फिर भी समझ में नहीं आता है तो आप मुझे Instagram I D at the rate Deepak Jaiswal nine seven zero पर मैसेज कीजिए, वहाँ मुझे फॉलो कीजिए और मुझे मैसेज कीजिए, या फिर मुझे ट्विटर पर टुडे Pathshala सर्च करके जुड़ सकते हैं। इसकी PDF आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगी। telegram channel पर मैंने इसको अपलोड कर दिया है। telegram channel की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। साथ में कमेंट जब आप करने जाएंगे तो वहाँ पर भी आपको टेलीग्राम में जुड़ने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो वहाँ से आप जुड़ जाइए और इसकी आपको PDF मिल जाएगी।
सो I hope दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। साथ में वीडियो को अपने दोस्तों में, फैमिली में जरूर शेयर करें, जिससे कि उनकी भी सारी क्वेरी सोल्व हो जाए। जो PDF आपने अभी इस वीडियो में देखी उसकी PDF यदि आपको चाहिए तो आप मेरे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। साथ में जब आप कमेंट्स करने जाएंगे तो वहाँ पर भी आपको लिंक मिल जाएगी, उस पर आप क्लिक करके टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाएंगे और ज्वाइन होते ही आपको PDF मिल जाएगी। और साथ में इस चैनल पर मैं जो भी वीडियो अपलोड करता हूँ वो भी आपको उसमें मिल जाते हैं और इंपॉर्टेंट PDF जो मैं आपको एजुकेशन संबंधित प्रोवाइड करता हूँ वो भी आपको इस telegram channel पर मिल जाती है। यानी कि आप इस telegram channel के माध्यम से भी पूरी तरह से अपडेट रह सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को अधिक से अधिक अपने फैमिली दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा और आप ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।